एक्शन फिल्म पर टिकी है शारुख खान की नजर क्या दूमफोर को लेकर होगा बड़ा एलान? डूंट फरगेट तू क्लिक उन वेल आइकन तो गेट अल लेटेस्ट अपडेट्स बॉलिवूट सूपरस्टार शारुख खान के चाहने वाले करोडो फैन्स उनकी अगले फिल्म के ऐलान का बेस अबरी से इंतजार कर रहे हैं लेकिन किन्खान ने 20 साल रिलीज हुई अपनी फिल्म जीरो के बाद से अभी तक अगले फिल्म के बारे में कोई ऐलान नहीं किया ऐसे में उनके चाहने वालों की बीच ये उत्सकता लगातार बनी हुई है कि बॉलिवुट के बाद्शा कब अगले फिल्म को लेकर ऐलान करेंगे हाल ही में एक इंटेविय में शारुक ने बताया कि फिल्हाल उनके हाथ में कोई फिल्म नहीं है लेकिन वो अभी आगे की अच्छे फिल्म में जरूर करना चाहते हैं शारुक ने बताया कि फिल्हाल वो अपने प्रोडक्शन के तले बन रहे प्रोजेक्स पर फोकस कर रहे हैं इसके बाद एक्टर ने आगे कहा कि मैं एक एक्शन फिल्म करना चाहता हूँ मैं कुछ बॉक्सिंग, मारपेट, वन लाइनर जैसे रिष्टे में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं जैसा कुछ करना चाहता हूँ शारुक के फैंस उनका ये बयान सुनकर उच्छल जरूर पड़ेंगे हाला कि बीते दिनों काफी चर्चाए रही है कि शारुक खान अपनी डॉन सीरीज की अगले फिल्म करने वाले है लेकिन ये महज अफ़ाय साबित हुई और डॉन सीरीज की फिल्मों को लेकर अभी तक कोई अपडेट सामने नहीं आया बीते कुछ महिनों पहले शारुक को यश्राज फिल्म्स के दफ्तर जाते जरूर देखा गया था उससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि किंखान दूम फोर में नजर आ सकते हैं